स्वागत है आप लोग का UPPSC mentor group में। आज से हम लोग capsule का सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं और इसमें यकीन मानिए ये जो सीरीज होगा ये आप लोग के लिए बहुत लाभदायक होगा। जहां से क्वेश्चन आप लोग के गलत होते हैं उसी को सही कराने की कोशिश किया जा रहा है यहाँ पे, क्योंकि आपके राइट क्वेश्चन क्या हो जाए बढ़ जाए और जो रॉन्ग क्वेश्चन है वो क्या हो जाए कम हो जाए, तो फाइनली आप क्या कर लेंगे, प्री में सिलेक्शन ले लेंगे। तो सिर्फ टारगेट एरिया पे जहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है या UPPSC का जो एग्जामिनर है उनके दिमाग का कीड़ा कहाँ तक जाता है उसको समाहित करने की कोशिश किया जाएगा capsule में। यहाँ से आपको कम से कम 15 से 20 क्वेश्चन क्या होगा उछाल मिलेगा। जितना आप तैयारी कर चुके हैं उससे 15 से 20 क्वेश्चन क्या करेंगे उछाल मिलेगा, और भी राइट क्वेश्चन का उछाल मिलेगा। ठीक है, तो ये ध्यान रखना। दूसरी बात है कि अभी टाइम कम है, तो मेरा सबका अलग अलग परसेप्शन होता है। मेरा ये मानना है कि जैसा अभी UPPSC का चल रहा है, UPPSC का पैटर्न चल रहा है, उसमें आपको क्या करना चाहिए, रिवीजन पे फोकस करना चाहिए। रिवीजन मूल मंत्र है। क्यों? अगर आप टेस्ट सीरीज में जाते हैं, टेस्ट सीरीज उन लोगों के लिए फायदेमंद होगा जो क्वेश्चन गलत करते हैं या क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं कर पाते हैं। लेकिन 150 जो सिंसियर बच्चा होगा, 150 वो 2 घंटे में क्वेश्चन कर लेगा। लेकिन अगर आप टेस्ट सीरीज में जाएंगे तो वो उतना होलिस्टिक कवर नहीं करेगा जितना कि रिवीजन करेगा। आप जहां एक टेस्ट सीरीज लगाएंगे उतने में हो सकता है कि आप एक सब्जेक्ट का आधा पोर्शन क्या कर लें, रिवीजन कर लें, तो ये फायदेमंद होगा और यहाँ से क्वेश्चन गलत होने की कम प्रोबेबिलिटी होगी। ठीक है, तो इस पे ध्यान रखना है, रिवीजन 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 पे ही ध्यान रखना है। ये नहीं कि नया चीज, कोई नया चीज आप नहीं पढ़ना है, रिवीजन फोकस करो, अपने ऊपर कॉन्फिडेंस रखो। ठीक है, कॉन्फिडेंस अगर मन से जीत गए कि हाँ हमारा सिलेक्शन होगा तो कोई नहीं रोक सकता है। मन के हारे हार है और मन के जीते जीत है। तो मन को एलिवेट रखो, मोटिवेट रखो, ठीक है, और किसी दूसरे की न सुनो, अपनी अपनी जो अपनी स्ट्रेटजी है उस पर काम करो। दूसरे पे क्या होता है ना कि लास्ट समय में बहुत सारे ये नहीं हुआ मेरा, ये नहीं हुआ, ये सब्जेक्ट रह गया, ये सब्जेक्ट रह गया, नहीं, अभी टाइम है, आप रिवीजन के लिए अपना एक स्ट्रेटजी खुद का बनाओ, दूसरे ऊपर डिपेंड नहीं। ये भाई पीसीएस जब बन जाओगे तो आप किसी दूसरे ऊपर डिपेंड रहोगे क्या कि भैया आप बता दो कि हमें क्या करना है, वहां भी जाके आप ही काम करोगे। तो यहाँ क्यों नहीं, यहाँ भी आप भी काम करो, सिर्फ हेल्प कर सकते हैं। जैसे कि मैं capsule सीरीज इसलिए ले आया हूँ, ये 10 से 15 मिनट का सीरीज होगा और आप रिवीजन कर रहे हो, बीच में होता है ना कि अरे अब पढ़ने का मन नहीं है तो ये वीडियो देख लिया, ठीक। तो चलिए ज्यादा समय ना बर्बाद करते हुए ये बार बार हम नहीं बताएंगे, अब नेक्स्ट लेवल पे चलते हैं कि कैसे कहाँ से क्वेश्चन आते हैं। तो पहला आता है कि इकोलॉजी या पारिस्थितिकी, इकोलॉजी या पारिस्थितिकी का शब्द का प्रयोग किसने किया था? तो सब जानते हैं कि अर्नेस्ट हेकल ने किया था। कौन किया था? अर्नेस्ट हेकल। लेकिन किस पुस्तक में किया था? जनरल मॉर्फोलॉजी ऑफ ऑर्गेनिज्म में किया था। कौन सी पुस्तक का नाम था? General morphology of organism. इसमें सबसे पहले इकोलॉजी या पारिस्थितिकी शब्द का प्रयोग किया था कौन? अर्नेस्ट हेकल ने।
वहीं देखो ये इकोलॉजी का एक टाइप है सतही पारिस्थितिकी, या इसी को बोलते हैं सरफेस इकोलॉजी। सरफेस इकोलॉजी का प्रतिपादक कौन है? तो ग्रीनेल्स है। सतही पारिस्थितिकी का प्रतिपादक कौन है? ग्रीनेल्स है। ठीक, अब नेक्स्ट आते हैं, कितनी बार क्वेश्चन पूछ चुका है कि नीच, जो नीच होता है इकोलॉजिकल नीच, उसका प्रतिपादक कौन है? तो पारिस्थितिकी कर्मता बोला जाता है नीच हिंदी में, और इंग्लिश में नीच बोलते हैं, तो उसके प्रतिपादक हैं जे ग्रिनेल्स। कौन है? जे ग्रिनेल्स हैं। वहीं डीप इकोलॉजी की बात करें, डीप इकोलॉजी तो इस बार आईएएस के मेंस में भी आया था एंथ्रोपोलॉजी में। तो डीप इकोलॉजी के बारे में बात करें तो डीप इकोलॉजी का सबसे पहले शब्द का प्रयोग किसने किया था? तो आर्निस नेस ने किया था। किसने किया था? आर्निस नेस ने किया था डीप इकोलॉजी का। ठीक, नेक्स्ट है कि पारिस्थितिकी तंत्र, इकोसिस्टम शब्द का प्रयोग सबसे पहले कौन किया था? तो एजी टांसले ने किया था। इकोसिस्टम के शब्द का प्रयोग किसने किया था? एजी टांसले ने किया था। पारिस्थितिकी जो पिरामिड बनाते हो उसका सर्वप्रथम विचार किसने दिया था पिरामिड का? तो चार्ल्स एल्टन ने दिया था। किसने दिया था? चार्ल्स एल्टन ने। एक है इकोसाफी, इकोसाफी होता है टर्म, उसको किसने सर्वप्रथम प्रयोग किया था? तो इकोसाफी का आर्निस नेस ने किया था। ठीक है, आर्निस नेस ने किया था। एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट सबसे पहले कहाँ आया था, विचार कहाँ रखा गया था सतत विकास का? सतत विकास का अवधारणा सबसे पहले कहाँ दिया गया था, किस आयोग में? तो ये था ब्रंटलैंड आयोग। ब्रंटलैंड आयोग कब बना था? 1987। उसमें एक पेपर पब्लिश हुआ था किस नाम से? Our common future. उसमें सतत विकास का सबसे पहले अवधारणा दिया गया था। तो ब्रंटलैंड आयोग में 1987 में our common future के नाम से पत्र से सस्टेनेबल डेवलपमेंट के बारे में अवधारणा प्रस्तुत किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो मेडिटेरेनियन क्लाइमेट है, उस क्लाइमेट में झाड़ियों का नाम अलग अलग है। ये बार बार दे दिया जाता है, चाहे जियोग्राफी का मानो चाहे इकोलॉजी का मानो है, तो ये पूछा जाता है कि ये साफ साफ चैपरल दिया जाता है, ऐसे मिलाने के लिए बहुत सारे दिया जाता है। तो मैक्यूस नामक झाड़ियां ये यूरोपीय भाग में पाई जाती हैं। मैक्यूस नामक झाड़ियां कहाँ पाई जाती हैं? ये यूरोपीय भाग में पाई जाती हैं। चैपरल कहाँ पाया जाता है? तो कैलिफोर्निया में पाया जाता है। कैलिफोर्निया अमेरिका यूएस में पाया जाता है चैपरल नामक की झाड़ियां। वहीं फाइनवोस कहाँ पाए जाते हैं? ये दक्षिणी अफ्रीका या साउथ अफ्रीका में पाए जाते हैं। फाइनवोस कहाँ पाए जाते हैं? दक्षिणी अफ्रीका में। मेटोरल पूछा जाता है, मेटोरल कहाँ है पाया जाता है? तो ये चिली में पाया जाता है। मेटोरल कहाँ पे? चिली में। मैलीज नामक की झाड़ियां कहाँ पाई जाती हैं? तो ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। तो एक बार देखो, मैक्यूस कहाँ पाया जाता है? तो यूरोपीय भाग में। चैपरल पूछेगा तो कैलिफोर्निया, फाइनवोस पूछेगा तो कहाँ? दक्षिण अफ्रीका मारना, मेट्रोल पूछेगा तो कहाँ? चिली में, और मैली पूछेगा तो ऑस्ट्रेलिया में। अब रामसर संधि के बारे में बहुत क्वेश्चन, इस बार प्रोबेबिलिटी है कि रामसर के बारे में अच्छे क्वेश्चन देखने को मिल सकता है, तो उसको तैयारी करें। 2 फरवरी 1971 में रामसर संधि हुआ था। कब? रामसर सिटी कहाँ पड़ता है? तो ये ईरान में पड़ता है। वहां पे सबसे पहले 2 फरवरी को 1971 को रामसर संधि हुआ था। तो अभी देखें तो वर्तमान में 171 सदस्य हैं किसमें? रामसर संधि में। और भारत ने 1982 में, वेरी इंपॉर्टेंट, 1982 में रामसर समझौते का सदस्य बना था। तो रामसर समझौते का सदस्य कब बना था भारत? 1982 में। जो हम लोग आर्द्र भूमि 2 फरवरी को मनाते हैं, ये कब से स्टार्ट किया गया? तो ये 1997 से स्टार्ट किया गया। वेरी इंपॉर्टेंट, याद रखना।
नेक्स्ट क्वेश्चन पूछता है कि जैव विविधता शब्द का प्रयोग कौन किया था या इसका कंसेप्ट किसने दिया था? तो जैव विविधता शब्द का प्रयोग किया था वाल्टर जी रोजेन ने। कौन किया था? वाल्टर जी रोजेन ने बायोडाइवर्सिटी शब्द का प्रयोग किया था, ठीक है। हॉट स्पॉट पूछा जाता है, हॉट स्पॉट का शब्द का प्रयोग किसने किया था? ये बहुत बार क्वेश्चन आ गया। ये नॉर्मन मेयर्स ने किया। किसने किया? नॉर्मन मेयर्स ने किया था जैव विविधता के हॉट स्पॉट शब्द का प्रयोग। तो हॉट स्पॉट के प्रयोग शब्द का प्रयोग सबसे पहले कौन किया था? नॉर्मन मेयर्स ने किया था, ठीक। एक पूछा जाता है कि IUCN एक संस्था है जो क्या करता है, रेड बुक जारी करता है, रेड लिस्ट जारी करता है। कौन? IUCN। इसका फुल फॉर्म है International Union for Conservation of Nature and Natural Resources, IUCN का। तो सबसे पहले जो रेड डाटा बुक जो जारी किया गया, इसके द्वारा जारी कब से किया जा रहा है? तो 1963 से जारी किया जा रहा है IUCN से। IUCN द्वारा 1963 से रेड डाटा बुक जारी किया जाता है। जो क्रिटिकली इंडेंजर्ड होते हैं, क्रिटिकली इंडेंजर्ड होते हैं, वो उनको पिंक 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 क्या होता है, उनका पेपर कैसा होता है, पिंक होता है, उसमें ये इंडिकेट किया जाता है क्रिटिकली इंडेंजर्ड। किसके द्वारा? IUCN द्वारा। और यही बता दें, जब ये क्रिटिकली इंडेंजर्ड से हट जाते हैं तो उसके ग्रीन पेज पे क्या कर दिया जाता है, ट्रांसफर कर दिया जाता है। तो पिंक पेज में क्रिटिकली इंडेंजर्ड होते हैं और ग्रीन पेज में जब इंडेंजर्ड नहीं होते हैं तब उनको ग्रीन पेज में ट्रांसफर कर दिया जाता है। अगर पूछा जाए कि लुप्त प्राय अगर कोई जाति, चाहे एनिमल का हो, प्राणी का हो, चाहे वनस्पति का, वो लुप्त प्राय कब से माना जाएगा? अगर वो 50 साल से वो अपनी हैबिटेट में, अपने आवास में नहीं दिख रहा है 50 साल से, तो वो उसको क्या माना जाता है, लुप्त प्राय माना जाता है, ठीक है। अब नेक्स्ट है कि ये वेरी इंपॉर्टेंट कि राष्ट्रीय जैव विविधता कार्य योजना, राष्ट्रीय जैव विविधता कार्य योजना कब से स्टार्ट किया गया भारत द्वारा? तो 2008 में बनाई गई थी, ठीक है। वहीं जैव विविधता अधिनियम, भारत के द्वारा जैव विविधता अधिनियम कब लाया गया? ये लाया गया 2002 में। कब लाया गया? 2002 में। लेकिन वहीं पूछा जाए national biodiversity action plan कब से किया जा रहा है? तो 2008, ये ध्यान रखना। एक लेह बेरी बोला जाता है, लेह लद्दाख में पाया जाता है, केवल लेह लद्दाख में ही नहीं पाया जाता है। सीबकथॉर्न के बारे में मोदी जी ने बहुत चर्चा किया था, ठीक है, जब लद्दाख गए थे। तो ये सीबकथॉर्न है क्या? ये प्लांट है, इस प्लांट से बहुत सारे मिनरल और विटामिन मिलता है, मिनरल मिलता है और विटामिन मिलता है। पोषण अगर देखें तो न्यूट्रिशन लेवल को ये क्या करता है, बढ़ाता है। तो अगर क्लाइमेट में देखें तो लद्दाख, हिमाचल और सिक्किम, ये तीनों कोल्ड क्लाइमेट में पाया जाता है। कहाँ पे? लद्दाख में पाया जाता है, हिमाचल में और सिक्किम में। और उस क्लाइमेट के लिए इसको बोला जाता है जीवन बूटी, ठीक है। क्यों? क्योंकि इसका न्यूट्रिशन लेवल बहुत अच्छा होता है। अच्छा, नेक्स्ट है कि हम लोग बायोडाइवर्सिटी को कंजर्वेशन करने के लिए पूछ लिया जाता है कि कौन कौन सा संरक्षण मेथड अपनाते हैं। तो एक इन सिटू अपनाते हैं, इन सिटू, और एक अपनाते हैं एक्स सिटू। क्या?
Ex situ. तो इन सिटू में कौन कौन है आता है इन सिटू में, वो अक्सर पूछ लिया जाता है। इन सिटू में होता क्या है कि उसका जहां पे प्राकृतिक आवास है उसी को संरक्षित किया जाता है, यहाँ से बाहर नहीं ले जाते हैं, यहाँ से बाहर नहीं ले जाते हैं, जहां है वहीं पे उसको क्या किया जाता है, कंजर्व किया जाता है। जबकि एक्स सिटू में क्या करते हैं, जहां है वहां से बाहर निकाल के और वो दूसरी जगह पे उसको क्या किया जाता है, संरक्षण दिया जाता है, ठीक। तो इन सिटू के एग्जाम्पल देखो, राष्ट्रीय उद्यान नेशनल पार्क आ जाते हैं, नेशनल पार्क जो भी हैं वो इन सिटू में आते हैं। वाइल्ड लाइफ सेंचुरी या वन जीव अभ्यारण्य ये सब आते हैं किसमें, इन सिटू में। जो बायो रिजर्व होता है, बायोस्फीयर रिजर्व होता है, वो भी हमारा क्या आता है, इन सिटू में आता है। जैसे नीलगिरी में तुम्हारे 5 से ज्यादा, 5 के करीब नेशनल पार्क समाहित हैं केवल नीलगिरी पे, तो उसको नीलगिरी हम लोग बायोस्फीयर रिजर्व बोलते हैं। उसमें कितने, 5 के करीब, एग्जैक्टली याद नहीं है लेकिन हाँ 5 के करीब है नेशनल पार्क है, ठीक है। तो ये याद रखना। जो पक्षी विहार है या बर्ड सेंचुरी है वो भी क्या आते हैं, ये आते हैं आपके इन सिटू में। पवित्र उपवन, ये समझो पवित्र उपवन होता है, क्या होता है, ये एसटी होते हैं, जो जनजातियां होती हैं वो इनमें एक प्रथा होता है, क्या प्रथा होता है कि वो अपने पूर्वजों का आत्मा मानते हैं कि ये वनों में निवास करती है। क्या मानते हैं, ये जनजातियां मानती हैं कि उनके पूर्वजों की आत्मा किसमें निवास करती है, वनों में निवास करती है। तो वो क्या करते हैं, उसको संरक्षण करने लगते हैं और उसको पवित्र मानते हैं, और इसी को अवधारणा को लेके पवित्र उपवन लाया गया, ठीक है। तो पवित्र उपवन समझ लेना कि पवित्र उपवन से क्या होता है कि ये जनजातीय अपने, जैसे हम लोग देवता को पूजते हैं वैसे ही इस पवित्र वन जो होता है उनके लिए पवित्र होता है, उनको पूजते हैं। तो वो संरक्षण में पूछा जाता है, ये बहुत ज्यादा संरक्षण के लिए काम, क्योंकि वो जिसको मानते हैं उस पेड़ को काट नहीं सकते, उस वन को काट नहीं सकते, तो ये संरक्षण को बढ़ावा देता है। दूसरा है झील, लेक। लेक भी क्या है हमारा, लेक भी एक तरह से इन सिटू कंजर्वेशन है। सामुदायिक रिजर्व की बात करें तो सामुदायिक रिजर्व या कम्युनिटी रिजर्व की बात करें, ये भी इन सिटू है। जैसे बहुत सारे कम्युनिटी क्या करते हैं कि एक एरिया के वन के या प्राणी की वो क्या करते हैं, संरक्षण करते हैं। तो कम्युनिटी रिजर्व में भी क्या होता है, ये इन सिटू होता है। अब एक सिटू देखो बॉटनिकल गार्डन में मिलता है। बॉटनिकल गार्डन जैसे कि क्या करोगे कि एक गार्डन बनाओगे और जो प्लांट एक्सटिंक्ट होने के कगार पे हों उनको क्या करेंगे हम लोग अपने तरफ से उगाएंगे, उसी को एक गार्डन के रूप में उगाएंगे, तो उसको वनस्पति गार्डन बोलते हैं, ठीक है। दूसरा प्राणी उद्यान या जो जू होते हैं चिड़ियाघर, ये आपका क्या होता है, एक सिटू होता है। तो दूसरे जगह से ला के जू में रखा जाता है जानवर या प्लांट, वो क्या होते हैं, एक सिटू, दूसरे जगह से लाके बसाए जाते हैं। जीन बैंक होता है, जीन बैंक में क्या करते हैं, जो क्रिटिकली इंडेंजर्ड होते हैं या जिनका लुप्त प्राय होता है उनका जीन निकाल के क्रायो प्रिजर्वेशन किया जाता है। क्रायो प्रिजर्वेशन एक बार पूछ लिया गया था, क्रायो प्रिजर्वेशन में कितना टेम्परेचर चाहिए, तो -186 डिग्री सेंटीग्रेड चाहिए। कितना, -180 डिग्री 86 डिग्री, ठीक है, क्रायो प्रिजर्वेशन, ठीक है। वन जीव सफारी पार्क, वन जीव सफारी पार्क भी क्या होता है, एक सिटू का या परस्थानी का क्या है, एग्जाम्पल है। यहां से आपको हर साल पेपर में कोई ना कोई देखने को मिलता ही है और मिलेगा भी। यहाँ से एक ऑप्शन जरूर आपको देखने को मिलेगा, तो आप कम से कम ये है या नहीं है आप एलिमिनेट कर सकते हो। एक ऑप्शन जरूर मिलेगा, इसे याद कर लेना, लिख के रख लेना कहीं भी। तो जो वन जीव सुरक्षा अधिनियम, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट, तो ये कब पारित किया गया था? ये 1972 में आया था। वन संरक्षण अधिनियम, फॉरेस्ट प्रोटेक्शन एक्ट कब आया था? 1980 में आया था। तो वन जीव सुरक्षा अधिनियम कब आया था? 1972 में। वन संरक्षण अधिनियम कब आया था? तो ये आया था 1980 में। पर्यावरण सुरक्षा अधिनियम, Environment प्रोटेक्शन एक्ट कब आया था? 1986 में आया था। कब आया था? 1986 में आया था। पर्यावरण सुरक्षा अधिनियम कब आया था? 1986 में। जल प्रदूषण एवं निवारण अधिनियम, ये बहुत पूछा जाता है, कब आया था? 1974 में। जल प्रदूषण एवं निवारण अधिनियम कब आया था? 1974 में। वायु प्रदूषण निवारण एवं नियंत्रण अधिनियम कब आया था? तो वायु प्रदूषण निवारण एवं नियंत्रण अधिनियम आया था 1981 में, ध्यान रखना। जैव विविधता अधिनियम कब लाया गया था? 2002 में। वहीं राष्ट्रीय जैव विविधता कार्यक्रम या एक्शन कब लाया गया था? तो 2008 में। तो ये ध्यान रखना कि राष्ट्रीय जैव विविधता कार्यक्रम, ठीक है, ये कब लाया गया था? ये 2008 में लाया गया था। एक्शन बोलते हैं, अब उसको कार्यक्रम बोलेंगे कि क्या बोलेंगे हिंदी में, थोड़ा सा डाउट है, पीछे बता चुके हैं, ठीक है। तो वो एक्शन कब लाया गया था? नेशनल बायोडाइवर्सिटी एक्शन भारत में कब क्रियान्वयन किया गया था, इंप्लीमेंटेशन, तो 2008 में किया गया था। नेक्स्ट हमारा है राष्ट्रीय जैव मंडल रिजर्व कार्यक्रम, नेशनल बायोस्फीयर रिजर्व प्रोग्राम कब चलाया गया था? तो नेशनल बायोस्फीयर रिजर्व प्रोग्राम 1986 में चलाया गया था। वेरी इंपॉर्टेंट, याद रखना, ठीक। अब आज इतना ही रखते हैं, नेक्स्ट लेक्चर में Environment के एक और देखेंगे, ठीक है। तो जो इंपॉर्टेंट है यहाँ से I think आपको हेल्प मिलेगा। जैसा भी होगा आप कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। Thank you so much.